तो ये इस ड्रामे की उर्दू hindi explanation का पार्ट सेवन है। तो सेवेंथ एपिसोड की शुरुआत में अपने फट्टू आयना कोजी स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस की साइबेरियन स्कूल में थोड़ी इज्जत विज्जत के बारे में बताया जाता है कि अपने फट्टू स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस आयना कोजी को एवी हल्के में मत लियो, भाई का इधर स्कूल में बड़ा नाम वाम बड़ी इज्जत विज्जत है। तभी तो स्कूल में फट्टू की मंजूरी के बाद ही सभी स्टूडेंट को प्राइड ब्यूटी स्टाइल की बेस पर इधर एडमिशन मिलता है। और वैसे भी फट्टू स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस एक नामी गिरामी फैमिली का अकलौता फूल होता है, जो कि वैसे तो अच्छा सुलझा हुआ काफी मस्कुलर बॉडी और डोलो शोलो के साथ ढेर सारी गर्ल्स के दिल चुरा चुका है। इंटेलिजेंट, सुंदर और हैंडसम होने के साथ साथ स्कूल के स्टूडेंट में से सबसे ऊपर वाली पोजीशन स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस भी इसी फट्टू भैया ने संभाल रखी होती है। और फिर अच्छे फैमिली बैकग्राउंड और बाकी सभी क्वालिटीज के साथ साथ इसकी टीम के मेंबर जिनमें चिन बॉय और अलादीन के चिराग के जैसा दिखता जिन गैब्रियल, जो कि एक तरह से इसका बॉडीगार्ड भी होता है, ये सभी के सभी इसके काफी लॉयल साथी होते हैं, इवन के इस पर अपनी जान भी दे सकते हैं। और ये सभी के सभी नमूने एक तो अपनी हरकतों की वजह से और दूसरे स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस आयना कोजी की वजह से बड़े फेमस रहते हैं। और इधर अपने भोलू द सेलिब्रिटी प्रिंस कनादे जो कि ट्रांसफर के लिए सेंट जैम में पधार चुका था और स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस फट्टू ने भी इसको काफी वार्म वेलकम दिया और इसको अच्छे से समझा दिया कि इज्जत दोगे मेरे को तो मैं भी तुमको इज्जत दूंगा। फिर फिर तभी वहाँ पर खड़ा चिमटू ग्लासेस प्रिंस आगे जाकर आयना कोजी को इनके पहले भी मिल चुके होने का याद करवाने लगता है कि फिर क्या कहते हो, हम तो पहले भी मिल चुके हैं ना। तो इसके पहले मिल चुके होने की बात सुन गए तो इसका नाम लेते हुए फट्टू के सिग्नल्स चले जाने पर तो गैब्रियल अलादीन के चिराग के जिन की तरह फौरन से एक्शन में आकर तो फट्टू के कान में बताता है, सरकार ये चश्मिश दिखता कनादे का फर्स्ट मिनिस्टर स्टूडियो कन ग्लासेस प्रिंस के नाम से फेमस है। और फट्टू भी सुनकर बोलता है, हाँ अच्छा तो अभी तक इस पोजीशन पर एल्फी लगाकर चिमटा बैठा है साला। तो अपने भोलू प्रिंस जो कि कहीं और ही खोए हुए थे, इनकी कन्वर्सेशन सुनकर ग्लासेस प्रिंस को बोलता है कि तुम इसको कब से जानते हो, किस बारे में बात कर रहे हो। तो चिमटू ग्लासेस प्रिंस भी इसके पास आकर बोलता है कि भोलू प्रिंस आप भी ना कमाल करते हो, मेरे को आपको ये बताने का है कि इस फट्टू से कुछ अर्सा पहले आपका आमना सामना हो चुका है। तो कनादे जो कि सिर्फ नाम से ही भोलू प्रिंस नहीं है बल्कि सचमुच में ही भोला होता है काफी, तो इसको लगता है जरूर कुछ दिन पहले इस स्कूल की वेबसाइट पर स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस को देखने की बात कर रहा है चिमटू। और बोलता है कि हाँ मेरे को अच्छे से याद है, कुछ दिन पहले देखा था ना मैंने इसको वेबसाइट पर। और इधर भोलू प्रिंस की बात सुनकर तो इकट्ठे चिमटू ग्लासेस प्रिंस और फट्टू स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस बोलते हैं इसे कुछ याद नहीं है, एवी टामक टोइयां मार रहा है, क्योंकि ये लोग तो कहीं और मिल चुके थे। और आयना कोजी तब से लेकर अभी तक तभी तो इसके पीछे हाथ धोकर सबसे ज्यादा पड़ा हुआ था और वो काफी बेसब्री से वेट कर रहा था कि कब बोलू प्रिंस इस स्कूल में ट्रांसफर करवा कर आएंगे। अब इनके बीच में खिचड़ी क्या पक रही थी इसका तो अभी थोड़ा आगे चलकर पता चलेगा। और फिर फट्टू आयना कोजी के सिग्नल चले जाते हैं, इससे पूछते कि तुम ना ना, और गैब्रियल बोलता है सरकार ना ना नहीं कहना है, नारों से नारों से कानों बोलिए। और तकातो का नाम लेते भी उसकी यही सेम हालत होती है। और अपना फेस टर्न करके पूछता है कि जरा गुंडा भाई का नाम भी बता देना, अलादीन के चिराग वाले जिन। और फिर गैब्रियल की हेल्प से नाम लेकर बोलता है तुम इन दोनों की वजह से स्कूल में आए हो ना। और बोलू प्रिंस की तो एकदम फट जाती है कि अबे फट्टू मेरे राज की सारी बातें तेरी पटारी में कहाँ से आ गई। और साथ में खड़ा चिमटू ग्लासेस प्रिंस भी सुनकर हौले से बोलता है कि इस साले के हमारे भोलू प्रिंस के बारे में जानने की आदत अभी तक गई नहीं है, इससे तो अच्छा था कोई और हॉबी पाल लेता साला। वो भी सुनकर बोलता है ना ना फट्टू इतना भी फट्टू नहीं है, अब इस समय मैं कनादे से ज्यादा कानो सन को जानता हूँ। कनादे हैं क्या बोल रहे हो, कैसे जानते हो? तो बोलता है हम्म, सिर्फ जानने तक बात नहीं रही, मैं तो उसे प्रपोज भी कर चुका हूँ। और कनादे भी दिल पर हाथ रखकर तो हौले से पूछता है और इसको रिस्पॉन्स। अरे फट्टू बेचारा अपनी बेइज्जती छुपाने के लिए सीना ठोक के झूठ बोलता है और कहता है मुझे वेटिंग लिस्ट पर लगा दिया है, पर असल में तो मन में बोलता है वेटिंग लिस्ट के भी काबिल नहीं छोड़ा है उसने तो, पर आखिर झूठी इज्जत बनाए रखने में भी जो मजा है ना बिड़ू, वो फिर कहाँ मिलेगा। और इसकी बात सुन के तो कनादे को थोड़ा बुरा तो लगता है और फिर थोड़ी जोर से मन में बोलता है तुम्हें भी पूरी दुनिया में वही खड़ूस लड़की दिखी थी क्या। और इसकी आवाज थोड़ी थोड़ी सब तक जा चुकी थी। तो ग्लासेस प्रिंस जाकर कनादे के कान में बोलता है कंट्रोल दे कंट्रोल, इधर तू कानो सन के डाई हार्टेड मरने मारने वाला रोमियो बना खड़ा है, तुझे इधर ऐसे शो करने का है कि तू आसमान से तारे तोड़कर उसके लिए लाने वाला है, ऐसे खेल बर्बाद मत करियो। तो कनादे भी संभल कर तो फट्टू से बोलता है अच्छा तो भाई साहब आप भी फिर कानो सन को बहुत चाहते होंगे है ना। तो फट्टू भी बोलता है बिल्कुल, और अगर तुम लोग यहाँ जिसके लिए भेड़ बकरियों के जैसे इसे पाने के लिए इकट्ठे हो रहे हो ना, तो सुन लो मैं भी इसे किसी और का किसी भी सूरत में नहीं होने दूंगा। और साथ में खड़े चिन बॉयज को इनको स्कूल की फॉर्मेलिटीज पूरी करवाने के लिए ले जाने का बोलता है। और कनादे भी जाते जाते बोले और क्यूट वे में बोलता है कानो सन सिर्फ और सिर्फ मेरी ही रानी बनेगी, देख लेना, तुम लोग तो खाली खुले ही प्रिंस हो और बातों से ही उसे रानी बना रहे हो, देख लियो फिर मैं इसको पूरे धूमधाम से रानी बनाकर तुम लोगों के सामने ही अपने महल में ले जाऊंगा। आखिर रियल प्रिंस तो मैं ही हूँ, क्या हुआ अगर अभी इस युद्ध में कूदने के लिए मेरे को थोड़ी देरी हो गई, पर पहली एंट्री तो मेरी ही थी ना। और एक तरह से ठीक भी था, आखिर रियल प्रिंस तो हमारे भोलू प्रिंस ही है ना, इससे तो मैं तेरा क्या किसी का भी नहीं बनने दूंगा, पर माफ कर देना प्रेसिडेंट साहब अगर तेरे को थोड़ा भी बुरा लगा हो। और वो भी इसको जाते गुस्से से उंगली करने लगता है, पर गैब्रियल छुपाने लगता है कि ना सरकार ना, ऐसे मत करो, ये तेरी पर्सनैलिटी से मैच खाने की बात नहीं है। पर फट्टू की तो फट निकली थी, वो भी अपनी उंगली दिखाकर ही रहता है कि अभी तो मेरा बाप भी मेरे को नहीं रोक सकता है, साला भोलू प्रिंस मुझे टैंगे दिखा गया है। तो स्कूल के अंदर जाकर ग्लासेस प्रिंस कनादे को पूछता है कि सचमुच में तेरे को आयना कोजीज के साथ मिलने वाली कोई बात भी याद नहीं है? तो वो बोलता है कि ऐसा नहीं है, बस अभी अभी मेरे दिमाग ने बत्ती जलाई है, इससे एक पार्टी में मिल चुका हूँ ना, और वो मेरे से हेट क्यों करता है इस बात का मुझे अभी तक पता नहीं है। और इन बातों को चुपके से सुनता इनके पीछे चलता रेवोल्यूशनरी प्रिंस थोड़ा एनालाइज करके बोलता है मेरे को थोड़ी सी बात समझ में आ गई है, लगता है कि फट्टू हमारे भोलू प्रिंस से किसी चीज को लेकर काफी ज्यादा एडमायर है जिसकी वजह से वो उससे हेट करता है। तभी पास खड़ा चिपटू ग्लासेस प्रिंस सुनकर बोलता है अच्छा तो फट्टू के साथ ये वाला मामला है, और फिर से याद आ जाता है। और रेवोल्यूशनरी प्रिंस की बात सुनकर तो कनादे के भोले भाले दिमाग की भी बत्ती जल बुझ रही थी। और दूसरी तरफ आयना कोजी भी सभी चीलों को बाहर जाने को बोलता है कि मेरे को खुफिया खुफिया अकेले अकेले थोड़े दिमाग पर जोर वोर डालकर तो याद करना है कि कब क्या और कैसे हुआ था। और फिर इसको याद आने लगता है कि मैं फट्टू जो कि शायद अंडे से निकलते ही लड़कियों का क्रश बन गया, तब से इतनी अटेंशन पाकर अच्छी फैमिली बैकग्राउंड होना और फिर मेरे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटीज के होने पर मेरे को बस शुरू से हर जगह लगता था मैं तो आया ही इस दुनिया में राज करने के लिए हूँ, मेरे मुकाबले का तो कोई यहाँ है ही नहीं। जिधर कदम पड़ता मेरे नाम का विद करती लड़कियों की लाइनें लगी रहती, हर कन्या मेरी रानी बनने के सपने देखती। और फिर इस स्कूल में आकर तो स्टूडेंट काउंसिल बनने के बाद मेरी इज्जत विज्जत और गुरूर में थोड़ा और इजाफा हुआ, क्योंकि इधर सभी लोगों को मेरे प्रेसिडेंट बनने का काफी ज्यादा अच्छा लग रहा था। वैसे तो हर चीज में ही परफेक्ट होता है सिवाय लोगों के नाम भूल जाने के। और बोलता है मैंने ट्रेडिशन सब कुछ अपनी फैमिली से अडॉप्ट कर रखा है। और अपनी चिकनी चमेली फिसलती बॉडी को लेकर और थोड़ा एक्स्ट्रा चौड़ा चौड़ा होकर छाती ठोक कर चलता था कि कोई है मेरे जैसा तो सामने आए। और एक साल निकल ही आया जब मैं दो साल पहले पार्टी में आंखें और दिल ठंडा करने गया, और फिर मेरे न चाहते हुए भी वो दिन आ गया जहाँ खड़ी सभी गर्ल्स मक्खियों की तरह मुझे मीठा समझकर बन बनाने लगी थी और मैं भी इस सब का बहुत मजे ले रहा था। आखिर खुद को इस राजधानी का अकलौता राजा जो समझ रखा था बेचारे ने, पर इसके ड्रीम क्षण से टूटते हैं जब वहाँ पर असली प्रिंस अपने भोलू द सेलिब्रिटी प्रिंस वहाँ पर पधारते हैं। जी हाँ, तो फट्टू की तो आंखें खुली की खुली रह जाती हैं कि इस राजधानी में ये और कौन आ गया है। गर्ल्स एक सेकंड से भी पहले कल्टी मार कर तो कनादे के इर्द गिर्द जमा होकर फोनिंग करने लगती हैं कि हम इस फट्टू के साथ तो एवी शशके लेकर टाइम किल कर रही थी, इस राजधानी का असली राजा तो अभी पधारा है यहाँ। इधर भोलू प्रिंस सभी गर्ल्स को अपना इंट्रो करवा कर वेलकम कर रहा था और दूसरी तरफ फट्टू आयना कोजी की तो तन मन में आग लगी खड़ी थी कि कोई इससे कैसे कम्पीट कर सकता है, कोई इससे भी ऊपर की चीज कैसे हो सकता है। और फिर जब सुजाको कनादे इसको वहाँ खड़े देख कर तो इसके पास ग्रीटिंग करने जाता है तो फट्टू आयना कोजी मुंह फेर कर वहाँ गुस्से से भाग कर पतली गली से निकलने वाली करता है। कनादे लोग भी हैरान खड़े थे कि पाँव में किसी बिच्छू ने काट लिया है इसको। ग्लासेस प्रिंसेस को बताता है कि जेम्स एकेडमी का स्टूडेंट काउंसिल प्रिंस था, लगता है तुमसे जेलस हो गया है भोलू प्रिंस। गर्ल्स के तुम्हारी तरफ कल्टी मारने को देखकर बेचारे से बर्दाश्त नहीं हुआ। और वापस आकर फट्टू को लगता है किसी ने इसकी भरे बाजार में इज्जत लूट ली है। पहली बार खुद को हारा हुआ फील कर रहा था जिसकी राजधानी पर किसी ने कब्जा जमा लिया हो, और इसने खुद को कनादे से बेटर करने के लिए खुद पर जोर जोर से काम करना शुरू कर दिया। और दो सालों से लेकर आज तक अपने मन में इसको अपना दुश्मन नंबर वन बनाकर रखे हुए था, जिससे इसको हर हाल में कैसे भी करके तो जीतना था। और फिर इसको जब कुछ दिन पहले कनादे के फर्स्ट टाइम कानोसन से मिलने और कन्फेस करने की बात मालूम हुई थी तो उसने अपने मन में इससे बदला लेने के लिए कानोसन को इससे छीन लेने का सोच लिया कि ऐसे इससे नीचा दिखाएगा बेस्ट चांस है, वरना इसको दूर दूर तक कानोसन में कोई दिलचस्पी नहीं थी, वो इसके टाइप की लड़की नहीं थी और इसको कैसे भी करके तो इस युद्ध को जीतना था। पर अभी इसको प्रॉब्लम ये लग रही थी कि मैं भी बदला किससे ले रहा हूँ, इस साले को तो बिल्कुल भी कुछ याद ही नहीं है, क्योंकि आज की वेलकम मीटिंग में कनादे ने इसको बोला था कि वो तो इसको पहले जानता ही नहीं है कि ये किस खेत की मूली है। पर फट्टू फिर भी खुद से बोलता है पर जो भी हो जाए अब तो मैं नारो से कानों को अपना बनाकर ही छोड़ूंगा। और फिर हैरान होता है कि वाह ये क्या चमत्कार हो गया, मुझे तो इस गर्ल का नाम याद हो गया, और खुशी से उछलने लगता है। और फिर यह भी हैप्पी न्यूज सुनाने के लिए डांगे भरता हॉल से बाहर जाकर अपने चीलों को बताता है, सुनो सुनो मुझे नारो से कानों का नाम याद है, जिसे सुनकर गैब्रियल जिन को भी झटका लगता है और वैसे बार बार रिपीट करने को बोलता है। और फिर अपने बाजू खोलकर इसे गले लगाने चाहता है कि ये मेरे चीते शेर प्रिंस, तूने ये कर दिखाया, अब तो तेरे में किसी चीज की कमी नहीं है, तू तो बहुत ही परफेक्ट हो गया। कि वाह हमारे फट्टू प्रिंस ने एक और संगे मील कबूल कर लिया है। इधर टेंडो कुकी कानोसन से उसके प्लान्स व्लान्स के बारे में पूछ गए तो उससे बात बात करने का कोई चांस ढूंढ रहा था, तो वो इसको खुद से दूर रहने को बोलती है कि एमी मेरा दिमाग खराब किए जा रहे हो तुम लोग। और इसके रिप्लाई करने पर तो कुकी लड़क जाता है कि मेरी तो हार्ट बीट बहुत ही फास्ट हो गई है, क्योंकि वो तो इसी बात पर खुश था कि चाहे इसने जो भी बोला अच्छा या बुरा, पर मेरे से बात तो की आखिर। और इसके साथ दोनों दूसरे डांस प्रिंसेस चेक करने लगते हैं तो वो वहाँ से जाने लगती है कि कंगले संकी कहीं के ना हूँ तो।
पर तभी आगे सामने से आता अपना भोलू प्रिंस भी मौके पर एंट्री मारता है और कानोसन गालों पर चुटकियां काटने लगती है कि ड्रीम तो नहीं देख रही हूँ। और वैसे हमेशा ही कनादे को देखकर तो इसकी फीलिंग्स ऐसी ड्रीम ड्रीम वाली रहती हैं, मतलब कि इसको इन सब में से थोड़ा थोड़ा भोलू प्रिंस के लिए कुछ ना कुछ फील होता है। और टेंडो को की पहली बार भोलू प्रिंस से मिल रहा था तो इसको मालूम नहीं था, पूछता है ये अलग अलग यूनिफॉर्म में दिखते लौंडे कौन हैं। और इसके पीछे खड़े डांस प्रिंसेस बोलते हैं लग तो हूबहू प्रिंस ही लग रहा है हमारे को। और कनादे भी इनको सरप्राइज देता है कि मैं इस स्कूल में ट्रांसफर हो चुका हूँ। कानोसन के साथ साथ तो कुकी लोगों का भी मुंह खुला रह जाता है और कुकी थोड़ी टशन मारते हुए कनादे को जाकर बोलता है मैं इधर कानोसन को प्रोटेक्ट करने के लिए मौजूद हूँ, तो थोड़ा संभल कर रहना। और कनादे भी जस्ट लाइक है एक्सक्यूज मी आपकी तारीफ। और कानो भी इस टकले की बात सुनकर हैरान होती है और फौरन से कनादे के सामने बोलती है नहीं नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, तुम गलत मत समझना। और कनादे भी समझ जाता है कि आखिर क्या चक्कर चल रहा है, एवी बड़ा बन रहा है खुद से कुछ भी। और कनादे कानो की बात सुनकर कुकी को पीछे करके बोलता है कि ये बच्चों का खेल नहीं है, तू थोड़ी साइड वाइड मार ले, मेरे को तो तेरे अंदर दूर दूर तक कानों को प्रोटेक्ट करने वाली शक्तियां नहीं लग रही हैं, अभी तेरे फीडर लेने के दिन है, चल बच्चे तू जाकर खेल। आहा यहाँ सचमुच में जस आ गई भोलू प्रिंस की बिंदास स्टाइल और स्माइल को देखकर। कानोसन को बोलता है मेरे को अच्छे से मालूम है कि तू बहुत ही अच्छी गर्ल है और मेरा ही वेट कर रही थी ना। और कानों को तो सुनकर चुपी लग जाती है, जैसे कनादे ने इसको पहली बार छुआ था और इसके छूने से वो हमेशा शहर में चली जाया करती थी। और फिर इसको छोड़ते छोड़ते तो कनादे बोलता है कि तुम एक बहुत ही शिट गर्ल हो। और इधर ग्लासेस प्रिंस, रेवोल्यूशनरी प्रिंस और कुकी कनादे के कानोसन को शिट बोलने पर गौर फिक्र कर रहे थे। अभी थोड़ी देर पहले तो इतने अच्छे से बात कर रहा था, पर इसके पीछे की हिकमत क्या थी। और कानोसन भी इसकी बात सुनकर तो सपने से वापस आते हुए अपनी असल हालत में लौटकर बोलती है मैं तेरा कोई वेट नहीं कर रही थी, और इसी के स्टाइल में बोलती है ये तू है शिट, और वहाँ से चली जाती है। कनादे इसके पीछे से बोलता है कि तूने मेरे को ऐसे क्यों बोला, और खुद को दोबारा से चक्कियां काटने लगता है कि ये पूरी की पूरी चुड़ैल है, मुझे हमेशा गुस्सा ही दिला देती है। मतलब कि ये बात तो गलत हो गई। भोलू प्रिंस को लग रहा था कि अगर मैं कानोसन के कुत्ते को कुत्ता बोलूंगा तो मेरे लिए ठीक है, पर कानोसन को इसके कुत्ते को टॉमी ही बोलना चाहिए था। पर पर ग्लासेस प्रिंसेस को याद करवाता है गुस्सा करते देखकर कि तू भूल क्यों जाता है भोलू प्रिंस, तुझे ये सब तेरी सुजाको ग्रुप की ऑनरशिप को बचाने के लिए हर हालत में अच्छे से ड्रामा करना है, अगर लड़ते रहे ना तो दोनों के हाथ पल्ले कुछ नहीं पड़ना है। पर कनादे बोलता है क्या करूं, इसका थोबड़ा देखकर और इसकी हरकतें मुझे पागल बना देती हैं।
इधर तकातो को रायो बताता है कि कुकी ने इसको कनादे के भी स्कूल में ट्रांसफर करवाने के बारे में बताया है और साथ में कुकी का टेक्स्ट भी दिखाता है कि देखो वो भी युद्ध लड़ने के लिए मैदान में कूद पड़ा है, जिसे देखकर तो तकातो बोलता है कोई नहीं कोई नहीं, ये तो किसी भाव में नहीं आता है, छोटी मछली है पर कनादे असल बड़ी फिश है और आखिर उसने भी आमने सामने आने का डिसाइड करके तो एंट्री मार ही दी है, तो चलो फिर हम भी स्कूल में अपनी एंट्री मारते हैं और कानोसन से मिलने चलते हैं। इधर फट्टू आयना कोजी दूर से ही नारों से कानों का नाम लेते इसके सामने जाकर खड़ा हो जाता है कि लो फिर उस दिन बोल रही थी ना कि मेरे को तेरा नाम याद नहीं है, और कानों के पीछे आते कुकी ग्रुप सुनकर हैरान होता है और साथ में इसको कानों का नाम याद होने पर बेख्याली में क्लैप करने लगते हैं। फट्टू कोजी भी नारोसे को बोलता है कि हाँ जी तुम पहली गर्ल हो जिसका नाम मेरे को याद है, देख लो फिर इसे कहते हैं किस्मत में लिखा होना, और बोलता है कि अब तेरा नाम याद कर लेने के बाद से मेरे मन में तुम्हारे को लेकर फीलिंग्स ने एक और न्यू स्ट्रॉन्ग डायरेक्शन पकड़ ली है। नारोसे कानों से तो सुनकर कोई जवाब नहीं बन पा रहा था कि अब क्या बोलूं, उस दिन तो मैंने इसकी बड़ी बेइज्जती की। फिर तभी फट्टू कोजी की बातें सुनकर कनादे वहाँ आ जाता है और इसको मुस्कुराकर बोलता है कि अच्छा तो हम राइवल हैं फिर। और फट्टू भी सोचकर बोलता है कि हाँ मेरे को सुनकर अब काफी हैप्पी हैप्पी लग रहा है, क्योंकि पहले वो इस बात पर सेट था कि कनादे से आखिर वो किस चीज पर कम्पीट करे उसे तो कुछ याद नहीं है। तो बोलू प्रिंसेस को बोलता है कि तो फिर तू मेरा अच्छे से ध्यान रखना। तो फट्टू भी बोलता है सेम टू मी, तू भी मेरे पे अपनी दया दिखाना फिर। और फिर दोनों जाकर हैप्पी हैप्पी राइवलरी की न्यू तारीख रकम करके हाथ मिलाकर तो सभी को इमोशनल कर देते हैं। ये मतलब यार तारीख में पहली बार ऐसा हो रहा था कि दोनों राइवल एक दूसरे से हाथ मिला रहे थे। और कानासन वहाँ से कट लेती है कि मेरे को कोई सीन नहीं लग रहा है मेरे को इधर खड़े होने का। और कुकी इन दोनों के बीच में मखल होकर बोलता है माफ करना भाई लोग, पर कानों को प्रोटेक्ट करने वाला राइट बंदा इस वक्त सिर्फ और सिर्फ मैं हूँ। तो कनादे भी इसको हैरानगी से देखकर बोलता है कि तू अभी तक यहाँ मौजूद है साले, मेरे को लगा शराफत से निकल लिया होगा। तो फट्टू कोजी भी याद करके बोलता है कि तुम तो वो सेकंड ईयर के अभी अंडे में आधे फन से चूजे हो ना, मैं तुम्हें अपने अपोनेंट के जैसे बिल्कुल भी नहीं समझता हूँ, अभी छोटे लगते हो मेरे को, इस सब गेम के लिए कच्चे हो। कनादे भी एग्री करता है कि बिल्कुल बच्चों से हम नहीं खेलते हैं, अभी तो तेरे लॉलीपॉप खाने के दिन है, किन चक्करों में खुद को जाया कर रहे हो। तभी कनादे को कानोसन के मंजर से गायब होने का ख्याल आता है कि किधर गायब हो गई है, और सभी लोग देखने लगते हैं कि हाँ वाकई अभी तो यहीं पर थी। और वो दूसरी तरफ बाहर निकलकर खुद से कनादे को याद करके बोल रही थी कि पागल है वो क्या। इधर टीचर योकी प्रिंस वहाँ हाल में कानोसन को पाने के लिए लगी लाइन में खड़े इतने ढेर सारे प्रिंसेस को देखकर वरीड हो जाता है कि कंपटीशन तो काफी सख्त होता जा रहा है। इधर साइलेंसर बहुत ही ज्यादा हैप्पी था कि सबके सब आस पड़ोस के प्रिंसेस उठ उठ कर इकट्ठे इसके स्कूल में एक ही क्लास में जमा हो गए हैं। गॉड ने इस पर अपनी काफी कृपा की है, वो इस सब को लेकर काफी इंजॉय कर रहा था कि अब मजा आएगा भिड़ू।
और फिर हितोरी को सभी के बारे में बारी बारी इसको डीप डिटेल बताने को बोलता है कि जरा मैं भी तो देखूं कैसे दिखते हैं ये सभी के सभी प्रिंसेस। इधर हितोरी इन सभी के बारे में बारी बारी बताने के बाद तो साइलेंसर को बोलता है मैं तो बोलता हूँ कुछ और प्रिंसेस को आसपास से ढूंढ ढांड कर तो अपने स्कूल में लाते हैं और फिर इन सभी के बीच में लेजेंडरी प्रिंस बनने का कंपटीशन करवा देते हैं कि आखिर वो सीट भी तो काफी अरसे से खाली पड़ी है, तो ये बेस्ट चांस लग रहा है मेरे को। तो साइलेंसर सुनकर बोलता है कि एकदम मस्त आइडिया दिया है तूने, तभी तो तू मेरे को अच्छा लगता है। पर हितोरी बोलता है कि साइलेंसर मेरे को छोटी सी प्रॉब्लम ये लग रही है कि इन सब के अंदर मेरे को लेजेंडरी प्रिंस बनने की कोई इच्छा नहीं दिखती है। तो साइलेंसर बोलता है कि मेरे पास आइडिया है, सभी के सभी जो उस नारों से कानों के पीछे लाइन लगाए खड़े हैं, तो क्यों ना हम इस गर्ल नारों से कानों को ही यूज करके तो इन सभी की जंग लगी बैटरियों को चार्ज करके तो इस तरफ लगा दें। और दोनों ही प्लान पर काम करने का सोचने लगते हैं कि आखिर सबके सब जो इसके पीछे पड़े हैं तो कुछ तो हमें भी फायदा हो। और अभी नेक्स्ट एपिसोड में और भी ज्यादा मजा आने वाला है क्योंकि टीचर प्रिंस और बाकी कुछ और न्यू प्रिंसेस भी इस स्कूल में एंट्री मारने वाले हैं और वो सभी के सभी भी नारों से कानों के पीछे ही पड़ने वाले हैं। तो बस सेवेंथ एपिसोड का यहीं पर एंड हो जाता है, पर बाकी की एपिसोड्स बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली हैं गाइस। तो बस थोड़ी सी देरी के बाद फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ।